नमस्कार, live cities में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। दिल्ली में जदयू की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई और राष्ट्रीय परिषद की भी बैठक हुई। बैठक खत्म होने के बाद जदयू की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया। जदयू के जो राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं केसी त्यागी, उन्होंने कई सारे सवालों के जवाब दिए और जिस तरीके से उन्होंने एक एक बातों को लेकर कहा था और इस बातों से ये लग रहा था कि काफी दिनों से इसको लेकर चर्चा चल रही थी और केसी त्यागी ने खुले खुले शब्दों में मीडिया के हर एक सवालों का जवाब दिया। जब उन्हें सबसे पहले पूछा गया कि ललन सिंह क्या कुछ बोले हैं इस्तीफा देने के बाद, तो उन्होंने भी इसके बारे में जिक्र किया कि ललन सिंह ने जैसे ही इस्तीफा दिया उन्होंने बताया कि जदयू का जो एक एक कार्यकर्ता है वो बीजेपी के खिलाफ लड़ेगा। इससे साफ लग रहा है कि जहां चर्चाओं का बाजार गर्म था और राजनीति भी खूब तेज हो रही थी कि लगता है कि नीतीश कुमार में और ललन सिंह में कुछ खटपट जरूर हुई है, तो इस बात से यह भी साफ हो गया कि नीतीश कुमार और ललन सिंह के बीच सब कुछ सही है। और वहीं जहां यह बातें भी पूछी गई मीडिया की तरफ से कि इंडिया गठबंधन को लेकर नीतीश कुमार नाराज चल रहे थे, संयोजक उन्हें नहीं बनाया गया, उस पर भी केसी त्यागी ने अपनी राय रखी या यूं कहे कि जदयू की बात उन्होंने रखी। केसी त्यागी ने बताया है कि देखिए, इंडिया गठबंधन के नीतीश कुमार संयोजक बने या ना बने, लेकिन उनके विचारों के वो संयोजक जरूर हैं और इंडिया गठबंधन के जो विचार हैं उसके प्रधानमंत्री वो जरूर हैं। इन तमाम चीजों के बारे में केसी त्यागी ने जानकारी दी। और वहीं आपको मालूम है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार फूलपुर से चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे, इसको लेकर भी चर्चा खूब हो रही थी। देखिए, इस पर भी केसी त्यागी ने जवाब दिया है और बताया है जो नीतीश कुमार हैं वो अखिलेश यादव से मिलेंगे, बातचीत करेंगे और वो दोनों सामूहिक रूप से इसको लेकर फैसला लेंगे। तो ये तमाम चीजें केसी त्यागी ने खुले खुले शब्दों में बता दिया है। और वहीं राम मंदिर का जो मुद्दा है, आपको बता दें कि राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा होने वाला है, जनवरी में होने वाला है और इसको लेकर भी सियासत खूब हो रही है। तो तमाम जो नेता हैं उन्हें भी आमंत्रण भेजा जा रहा है। तो उसको लेकर केसी त्यागी ने भी कहा है कि अगर आमंत्रण निमंत्रण आएगा राम मंदिर के उद्घाटन में जाने के लिए, प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने के लिए, तो जरूर जाएंगे। तो इन तमाम चीजों को लेकर केसी त्यागी ने बहुत कुछ कहा है। जदयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं और जदयू की बात ही वो मीडिया के सामने रखते हुए नजर आए। और इन दिनों से जो अटकलों का बाजार गर्म था, इसको लेकर भी केसी त्यागी ने एक पूर्ण विराम जरूर लगा दिया। जहां ये चर्चा हो रही थी कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इंडिया गठबंधन का संयोजक नहीं बनाया गया तो वो नाराज हैं या फिर वो खफा हैं, इस पर भी केसी त्यागी ने तमाम चीजों को लेकर स्पष्टीकरण दे दिया है और कई अहम अहम मुद्दे पर बातचीत आज हुई है। केसी त्यागी ने इसका खुलासा किया है और बड़ी बड़ी बातें उन्होंने बता दी। फूलपुर चुनाव की बात कर ले या फिर राम मंदिर के उद्घाटन में शामिल होने की बात हम कर ले या फिर जहां यह चल रहा था कि नीतीश कुमार और ललन सिंह के बीच कुछ खटपट जरूर हुई है, इन तमाम चीजों को लेकर केसी त्यागी ने तमाम बातें जो है वो बताई है और मीडिया के हर सवालों के जवाब दिए हैं। तो आज जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रखा गया शाम में राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक के बाद, तो अब तक जो चर्चाओं का बाजार गर्म था उन तमाम चीजों पर पूर्ण विराम लग गया है और हर एक सवालों के जवाब भी लोगों को, जनता को मिल गई है। चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।